Hey guys, welcome to my YouTube channel. और आज का वीडियो होने वाला है Uttrakhand ke fruits के बारे में, यानी कि उत्तराखंड के फलों के बारे में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए अब फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो बात कर लेते हैं पहले फ्रूट की, जो कि है Hisole. Hisole को उत्तराखंड में काफी जगह हिसार, हिसारू या फिर हिसोला भी कहा जाता है। इस
Hisole में बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं। इसमें सोडियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन की मात्रा भरपूर पाई जाती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं जो शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होते हैं।
अगला जो फ्रूट है वो है Kingora, जिसको किलमोड़ या फिर किलमोड़ा भी कहा जाता है। ये मेरा फेवरेट फ्रूट है। ये छोटे-छोटे दाने होते हैं जो कलरफुल होते हैं।
किनगोड़ में विटामिन सी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है और ये आई इन्फेक्शन में तो बहुत ही ज़्यादा कारगर सिद्ध होता है। अगर इसकी जड़ों का पानी उबाल कर किसी शुगर पेशेंट को दिया जाता है तो ये उसके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है।
आपने उत्तराखंड का फेमस गीत Bedu पाकू बारमासा तो सुना ही होगा। अनुष्का शर्मा ने भी काफी शोज में ये गाना गाया है, पर हम यहाँ पे बात सॉन्ग की नहीं कर रहे, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं Uttrakhand ke fruit Bedu की, जो कि स्वाद में मीठा होता है। और
Bedu का तो पूरा पेड़, चाहे इसकी जड़ हो, चाहे इसकी पत्तियां हो, चाहे इसकी छाल हो या इसका चोप हो, सारा ही उपयोगी होता है। Bedu अल्सर में, शुगर पेशेंट के लिए और फंगस इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है।
नेक्स्ट फ्रूट है Timla. Timla और Bedu में मैं हमेशा बचपन में कंफ्यूज हुआ करती थी, लेकिन Timla बड़ा होता है और Bedu छोटा होता है।
तिमले में ग्लूकोज की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो पहले गांव में जब किसी को पेट से संबंधित रोग या हैजा, पीलिया हो जाता था तो उसे गांव में Timla खिलाया जाता था।
तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं Uttrakhand ke Famous fruit की, जो कि है Kafal. Kafal का टेस्ट खट्टा मीठा होता है और ये दिखने में वाइन या फिर रेड कलर का होता है। इसमें लोग सरसों का तेल और नमक मिलाकर भी खाते हैं, जो कि इसके टेस्ट को अलग ही फ्लेवर देता है।
Kafal को काय फल भी कहा जाता है। इसकी जो पेड़ की छाल होती है वो टैनिंग में काफ़ी यूज़फुल होती है और Kafal में एंटीऑक्सीडेंट गुण भी पाए जाते हैं।
तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं Chabutra की, जिसको काफी जगह चकोतरा भी कहा जाता है और ये बिल्कुल संतरे की तरह होता है। इसका टेस्ट खट्टा मीठा होता है और इसके और फ्रूट्स की तरह अपने सेहतमंद फायदे होते हैं।
Chabutra में विटामिन सी और ए की मात्रा भरपूर होती है। ये स्किन के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। Chabutra के जूस को अगर थकावट, बुखार या कब्ज़ में पिया जाए तो ये शरीर की स्ट्रेंथ को बढ़ाता है।
तो लास्ट में मैं बात करने जा रही हूँ जो एक फ्रूट तो नहीं है लेकिन एक फ्लावर है, मैं बात कर रही हूँ Buras की।
उत्तराखंड के खूबसूरत फूलों में से एक फूल है Buras, जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। Buras अपने जूस के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। Buras का जूस शरीर को ठंडक तो देता ही है, साथ में ये जूस हीमोग्लोबिन की मात्रा को भी शरीर में बढ़ाता है।
तो ये थे उत्तराखंड के कुछ Famous fruit जो कि मुझे पसंद है। आपको उत्तराखंड का कौन सा फ्रूट पसंद है आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।